Hello students, welcome in the online classes of MDN School Kalayat. As you know, we are on second lesson of नागरिक शास्त्र ऑफ 10th class. आज हम 10th क्लास का नागरिक शास्त्र का सेकंड लेसन पढ़ेंगे। लेसन का नाम है संघवाद। कल तो हमने संघवाद के विषय में जो इम्पोर्टेंट बातें थी उनके विषय में पढ़ा था। आज हम संघवाद को क्या है डिटेल से पढ़ेंगे। आइए विस्तार से पढ़ें। पिछले अध्याय में हमने गौर किया था कि शासन के विभिन्न स्तरों के बीच सत्ता का ऊर्ध्वाधर बंटवारा यानी जो शक्ति है उसका कैसे बंटवारा किया और आधुनिक लोकतंत्रों में जो सत्ता की साझेदारी का एक आम रूप है, यानी जो शक्ति है उसका बंटवारा सत्ता में। और इस अध्याय में हम सत्ता के बंटवारे के इसी स्वरूप पर क्या है विचार करेंगे। इसे आमतौर पर संघवाद कहा जाता है। इससे एक ही लोकतांत्रिक व्यवस्था के अंदर अलग अलग इलाकों के साथ रहना और चलना संभव हो पाता है। किसके कारण? जो लोकतंत्र व्यवस्था के अंदर क्या है, जो समानता का अधिकार के दिया है और जो क्या है सत्ता के रूप में जो शक्ति का बंटवारा किया गया है, इसके अंदर क्या है अलग अलग इलाकों में एक साथ रहना और चलना संभव हो पाता है। अध्याय के शेष हिस्से में भारत के संघवाद के सिद्धांत और व्यवहार को समझने की कोशिश की गई है। संघीय ढांचे से संबंधित संवैधानिक प्रावधानों पर चर्चा के बाद इस अध्याय में संघवाद को मजबूत करने वाली नीतियों और राजनीति का विश्लेषण किया जाएगा। अध्याय के आखिर में हम भारतीय संघवाद के नए और तीसरे स्तर यानी स्थानीय शासन की चर्चा करेंगे। संघवाद क्या होता है? आइए एक बार पिछले अध्याय में दिए गए बेल्जियम और श्रीलंका के अंतर पर गौर करें। आपको याद होगा कि बेल्जियम के संविधान में जो प्रमुख बदलाव किए गए उनमें केंद्रीय सरकार की शक्ति में कमी करना भी एक था। कहने का अर्थ है जो केंद्र सरकार के पास जो शक्ति थी उनमें कमी की और ये अधिकतर क्या है जो प्रांतीय सरकारों को दिए गए। कहने का अर्थ है जो केंद्र सरकार के अंदर जो शक्ति में कमी करके और जो ये अधिकार है वो किसको, प्रांतीय सरकारों यानी राज्य सरकारों को अधिकार दिए गए। बेल्जियम में उससे पहले से भी प्रांतीय सरकारें थी और तब भी उनकी अपनी भूमिका थी, अपने अधिकार थे, पर ये अधिकार उनको केंद्र द्वारा दिए गए थे और इन्हें केंद्रीय सरकार वापस भी ले सकती थी। कहने का अर्थ है जो बेल्जियम के अंदर जो अधिकार क्या है केंद्र सरकार के द्वारा राज्य सरकार को दिए थे, लेकिन फिर क्या है ये अधिकार केंद्रीय सरकार वापस भी ले सकती थी। सन उन्नीस सौ तिरानवे में कुछ बदलाव हुए और प्रांतीय सरकारों को कुछ संवैधानिक अधिकार दिए गए। इन अधिकारों के लिए प्रांतीय सरकारें अब केंद्र पर निर्भर नहीं हैं। कहने का अर्थ है भी जो उन्नीस सौ तिरानवे में कुछ बदलाव हुए थे, यानी संशोधन किया था, फिर क्या है, प्रांतीय सरकारों को संविधान, संवैधानिक अधिकार दिए गए, यानी संविधान के अंदर क्या है, उनको अधिकार दिए गए और इन अधिकारों के लिए अब जो प्रांतीय सरकार थी अब केंद्र पर निर्भर नहीं रही। इस प्रकार बेल्जियम ने एकात्मक शासन की जगह क्या संघीय शासन प्रणाली अपना ली। कि कहने का अर्थ है, पहले तो क्या है, एकात्मक सरकार थी, केंद्र सरकार के पास ही सारी शक्तियाँ थी, फिर क्या किया बाद में उन्होंने शक्तियों का बंटवारा कर दिया, भाई कुछ अधिकार क्या है प्रांतीय सरकारों को दे दिए, इसलिए क्या है ये एकात्मक शासन से क्या है संघीय शासन प्रणाली बन गई। और श्रीलंका में व्यवहारिक रूप से अभी भी एकात्मक शासन व्यवस्था है, जिसमें केंद्रीय सरकार के पास ही सारे अधिकार हैं। कहने का अर्थ है जो एकात्मक सरकार होती है उसमें क्या है, केंद्र सरकार के पास ही सारे अधिकार होते हैं, और जो संघीय शासन प्रणाली है उसमें क्या है, राज्य सरकारों के अनुसार क्या है, उन शक्तियों का और अधिकारों का बंटवारा कर दिया जाता है। और श्रीलंका के तमिल नेता चाहते थे कि देश में सच्चे अर्थों में संघीय शासन व्यवस्था कायम हो और संघीय शासन व्यवस्था में स्रोत सत्ता केंद्रीय प्राधिकार हो। कहने का अर्थ है जो स्रोत सत्ता है, जो शक्ति है, वो तो केंद्र सरकार के पास हो और विभिन्न अनुषंगिक इकाइयों के बीच बट जाती। आमतौर पर संघीय व्यवस्था में दो स्तर पर सरकारें होती हैं। इसमें एक सरकार क्या है, पूरे देश के लिए होती है, जो केंद्र सरकार होती है, जिसके जिम्मे क्या है, राष्ट्रीय महत्व के विषय होते हैं। फिर राज्य या प्रांतों के स्तर की सरकारें होती हैं जो शासन के दैनंदिन क्या है, कामकाज को देखती हैं। सॉरी, दिनों दिन क्या है, दिनों इसमें से साफ नहीं दिखाई दे रहा, जो दिनों दिन के कामकाज को देखती हैं। सत्ता के इन दोनों स्तर की सरकारें अपने अपने स्तर पर क्या है, स्वतंत्र होकर अपना काम करती है। कौन सी, केंद्र सरकार और राज्य सरकार। इस अर्थ में संघीय शासन व्यवस्था एकात्मक शासन व्यवस्था से ठीक उल्ट है। कहने का अर्थ है संघीय शासन में तो क्या है, मिलकर अधिकारों को बांटकर क्या है, कार्य करती हैं, और एकात्मक शासन में सिर्फ एक के पास ही अधिकार होते हैं, केंद्र सरकार के पास। और एकात्मक व्यवस्था में शासन का एक ही स्तर होता है और बाकी इकाइयाँ उसके अधीन होकर कार्य करती हैं। इसमें केंद्रीय सरकार प्रांतीय या स्थानीय सरकारों को आदेश दे सकती है, पर संघीय व्यवस्था में।
संघीय व्यवस्था में केंद्रीय सरकार राज्य सरकार को कुछ खास करने का आदेश नहीं दे सकती। राज्य सरकारों के पास अपनी शक्तियाँ होती हैं और उसके लिए और इसके लिए वह केंद्रीय सरकार को जवाबदेह नहीं होती। ये दोनों ही सरकारें अपने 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 स्तर पर लोगों को जवाबदेह होती हैं। आइए संघीय व्यवस्था के कुछ महत्वपूर्ण विशेषताओं पर गौर करें। यहाँ सरकार दो या अधिक स्तरों वाली सरकार होती है और अलग अलग स्तर की सरकारें एक ही नागरिक समूह पर क्या है, शासन करती हैं। पर कानून बनाने या वसूलने और प्रशासन का उनका अपना अपना अधिकार क्षेत्र होता है। विभिन्न स्तरों की सरकारों के अधिकार क्षेत्र संविधान में स्पष्ट रूप से वर्णित होते हैं। कहने का अर्थ है, जो विभिन्न स्तरों की संघीय सरकार होती है, उसमें उनके अधिकारों का स्पष्ट रूप से संविधान के में वर्णित है। इसलिए संविधान सरकार के हर स्तर के अस्तित्व और प्राधिकार को की गारंटी और सुरक्षा देता है। संविधान के मौलिक प्रावधानों को किसी एक स्तर की सरकार अकेले नहीं बदल सकती। ऐसे बदलाव दोनों स्तर की सरकारों की सहमति से ही हो सकते हैं। कहने का अर्थ जो संविधान के अंदर जो मौलिक अधिकार हैं, उनमें क्या है, जो अकेली, जो एक स्तर की सरकार क्या है, अकेली उनमें संशोधन नहीं कर सकती, फेरबदल नहीं कर सकती। इसमें क्या है, बदलाव के लिए क्या है, दोनों स्तर की सरकारों की सहमति हो सकती है। क्या है, सहमति ही हो सकते हैं, जो उनकी दोनों की सहमति होगी। और अदालतों को संविधान और विभिन्न स्तरों की सरकारों के अधिकारों की व्याख्या करने का अधिकार है और विभिन्न स्तर की सरकारों के बीच अधिकारों के विवाद की स्थिति में सर्वोच्च न्यायालय निर्णायक की भूमिका निभाता है। वित्तीय स्वायत्तता निश्चित करने के लिए जो विभिन्न स्तर की सरकारों के लिए राजस्व के अलग अलग स्रोत निर्धारित हैं। कहने का अर्थ है, जो वित्तीय स्वायत्तता है, जो उसके लिए क्या है, जो विभिन्न स्तर की सरकारों के लिए जो राजस्व है, वो अलग अलग स्रोत निर्धारित किए गए हैं। इस प्रकार संघीय शासन व्यवस्था के दोहरे उद्देश्य हैं, देश की एकता की सुरक्षा करना, यानी देश में एकता बनाए रखना और उसे बढ़ावा देना, तथा इसके साथ ही क्षेत्रीय विविधताओं को पूरा करके गठन और कामकाज के लिए दो चीज़ें सबसे महत्वपूर्ण है। विभिन्न स्तरों की सरकारों के बीच जो सत्ता है, शक्ति के बंटवारे के नियमों पर सहमति होनी चाहिए और इनको एक दूसरे पर भरोसा होना चाहिए कि वे अपने अपने अधिकार क्षेत्रों को मानेंगे जो जो अधिकार उनको दिए गए हैं। आदर्श संघीय व्यवस्था में ये दोनों पक्ष होते हैं, आपसी भरोसा और साथ रहने पर सहमति। केंद्र और विभिन्न राज्य सरकारों के बीच सत्ता का बंटवारा संघीय सरकार में अलग अलग किस्म का होता है। यह बात इस चीज़ पर निर्भर करती है कि संघ की स्थापना किन ऐतिहासिक संदर्भों में हुई है। संघीय शासन व्यवस्थाएँ आमतौर पर दो तरीकों से गठित होती हैं। पहला तरीका है दो या अधिक स्वतंत्र राष्ट्रों को साथ लेकर एक बड़ी इकाई गठित करना, यानी इकट्ठा करना। क्या है इसका कहने का अर्थ है भी क्या है, जो दो या दो से अधिक जो स्वतंत्र राष्ट्रों को लेकर एक बड़ी इकाई बनाना और इसमें दोनों स्वतंत्र राष्ट्र अपनी संप्रभुता के साथ करते हैं और अपनी अलग अलग पहचान को भी बनाए रखते हैं और अपनी सुरक्षा तथा खुशहाली बढ़ाने का रास्ता अख्तियार करते हैं अख्तियार करते हैं और साथ आकर संघ बनने के उदाहरण संयुक्त राज्य अमेरिका, स्विट्जरलैंड और ऑस्ट्रेलिया। इस तरह के संघीय व्यवस्था वाले मुल्कों में आमतौर पर प्रांतों को समान अधिकार होता है और वे केंद्र के बरकस ज़्यादा ताकतवर होते हैं। संघीय शासन व्यवस्था के गठन का दूसरा तरीका है बड़े देश द्वारा अपनी आंतरिक विविधता को ध्यान में रखते हुए राज्यों का गठन करना, फिर राज्य और राष्ट्रीय सरकारों के बीच सत्ता का यानी शक्ति का बंटवारा कर देना। भारत, बेल्जियम और स्पेन इसके उदाहरण हैं। दूसरी श्रेणी वाली व्यवस्था में सरकार क्या है, ज़्यादा ताकतवर हुआ करती है और अक्सर इस व्यवस्था में विभिन्न राज्यों को समान अधिकार अधिकार दिए जाते हैं, पर विशेष स्थिति में किसी किसी आज हम यहीं तक पढ़ेंगे। आपको ये टॉपिक पढ़ाया है, इस टॉपिक को आप ध्यान से पढ़ोगे। Thank you students, have a nice day. घर पर रहें, सुरक्षित रहें।